हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सभी लोग। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम देखेंगे क्लास सेवन्थ की साइंस के चैप्टर नंबर थ्री के क्वेश्चन आंसर्स, यानी उसकी जो एक्सरसाइज है उसका सॉल्यूशन। ठीक है, तो देखो सबसे पहला क्वेश्चन है, you must be familiar with the following nursery rhymes. तो यहाँ पे दो नर्सरी की राइम्स के एक दो लाइंस लिखी हुई है और आपसे कहा जा रहा है कि शायद आपने ये नर्सरी में पढ़ी होंगी। तो पहला है baa baa black sheep have you any wool. तो ये आपने एक नर्सरी में ये वाली राइम पढ़ी होगी और एक ये पढ़ी होगी कि Mary had a little lamb whose fleece was white as snow. तो ये दो राइम्स आपने नर्सरी में पढ़ी होंगी, ये यहाँ पे बताया गया है, ये कहा जा रहा है। फिर आंसर द फॉलोइंग है, तो इसका ए पार्ट है which part of the black sheep have wool. तो जो ब्लैक शीप होता है उसके कौन से पार्ट में वूल होता है यानी ऊन होती है, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर है wool is obtained from the hairy fibres of the sheep. तो जो वूल होती है वो कहाँ से ली जाती है, जो हेयरी फाइबर्स होते हैं यानी जो बाल होते हैं भेड़ के, शीप के, उससे वूल जो होती है, ऊन जो होती है वो ली जाती है। ठीक, फिर है बी पार्ट है what is meant by the white fleece of the lamb. तो जो लैम्ब होता है उसकी जो वाइट फ्लीस होती है उसका क्या मतलब होता है, यानी लैम्ब की वाइट फ्लीस का क्या मतलब होता है। तो इसका आंसर है white fleece of the lamb refers to the white coloured hair of the lamb. तो वाइट फ्लीस का मतलब है कि जो लैम्ब होता है यानी जो भेड़ का बच्चा होता है, है ना, लैम्ब का मतलब होता है भेड़ का बच्चा, तो उसके जो वाइट कलर के बाल होते हैं, वाइट कलर्ड बाल, उनको कहते हैं वाइट फ्लीस, उनको कहते हैं किनको, वाइट कलर्ड हेयर को। फिर उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है the silk worm is A a caterpillar और बी अ लार्वा। तो आपसे पूछा गया है कि जो सिल्क वॉर्म होता है वो एक कैटरपिलर होता है या एक लार्वा होता है, ये आपको बताना है, चूज द करेक्ट ऑप्शन. ठीक है, तो यहाँ पे से इन चारों में से आपको एक ऑप्शन चूज करना है। तो वो खाली कैटरपिलर होता है तो आप ए को चूज़ करेंगे, अगर वो केवल लार्वा होता है तो बी को चूज़ करेंगे, अगर दोनों होता है, कैटरपिलर भी होता है सिल्क वॉर्म और लार्वा भी होता है तो आप इसको ये थर्ड वाले को चूज़ करेंगे और फोर्थ वाले को चूज़ करेंगे अगर ना तो कैटरपिलर होता है और ना ही लार्वा होता है तो। तो जो सिल्क वॉर्म होता है वो दोनों होता है। ठीक है, वो कैटरपिलर भी होता है और लार्वा भी होता है, तो इसलिए ये है थर्ड वाले को आप टिक करेंगे।
फिर उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है which of the following does not yield wool. तो इनमें से, इन चारों में से ऐसा कौन सा है हमें जिससे वूल नहीं मिलती है, यानी ऊन नहीं मिलती, तो वो है वूली डॉग। ठीक है, तो बाकी इन चारों से हमें जो है ऊन मिलती है, वूल मिलती है। फिर इसके बाद है क्वेश्चन नंबर फोर और ये है what is meant by the following terms, है ना। तो यहाँ पे कुछ वर्ड्स लिखे हुए हैं और आपको उनकी डेफिनेशन लिखनी है, उनका मीनिंग लिखना है। तो पहला है रेयरिंग। रेयरिंग का क्या मतलब होता है? तो इसका मतलब होता है raising of domestic animals like sheep, goat yak, cow and buffaloes for commercial purposes such as for milk and fur is known as rearing. तो देखो क्या होता है, जो डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं जैसे कि शीप, गोट या काउ या बफेलोज, तो इनको पालना ताकि इनके मिल्क को या फर को यानी इनके बालों को बेचा जा सके, तो ये है, इसे कहते हैं रेयरिंग। फिर उसके बाद है शेयरिंग। तो इसका मतलब क्या होता है? तो ये है it is the process of removal of fleece along with a thin layer of skin from the body of sheep. तो शीप की बॉडी से, है ना, फ्लीस निकालना, यानी उसके जो बाल होते हैं उनको निकाल लेना, है ना, और साथ में एक थिन लेयर, एक पतली सी लेयर ऑफ स्किन भी, वो भी निकाल लेना। ठीक है, स्किन की एक पतली सी लेयर और फ्लीस यानी उसके जो बाल होते हैं उनको निकाल लेना, उसे कहते हैं शेयरिंग। ठीक है, शीप की बॉडी से। फिर उसके बाद है सेरिकल्चर। सेरिकल्चर क्या होता है? Sericulture refers to the rearing of silkworms to obtain silk. तो सेरिकल्चर का मतलब होता है सिल्क वॉर्म्स को पालना, सिल्क जो रेशम के जो कीड़े होते हैं उनको पालना ताकि उनसे सिल्क लिया जा सके। फिर उसके बाद है क्वेश्चन नंबर फाइव और ये है given below is a sequence of steps. यहाँ पे स्टेप्स का एक सीक्वेंस दिया हुआ है in the processing of wool. जब वूल बनाया जाता है और फिर उससे धागा बनाया जाता है, तब तक के जितने भी स्टेप्स फॉलो होते हैं इस प्रोसेस में, उनका एक सीक्वेंस यहाँ पे दिया हुआ है। और आगे है which are the missing steps, और आपको बताना है कि मिसिंग स्टेप्स कौन से हैं, यानी यहाँ पे क्या आएगा। ठीक है, ये खाली जगह है जो। और उसके बाद है हेड देम, उनको लिखो। तो देखो आंसर ये होगा, सबसे पहले आएगा शेयरिंग। शेयरिंग का मतलब होता है कि जो जानवर होता है उसकी बॉडी से, है ना, उसकी बॉडी से जो बाल होते हैं उनको निकालना, उनके जो फाइबर्स होते हैं उनकी बॉडी पे, है ना, उनकी बॉडी पे जो फाइबर्स होते हैं उनको निकालना, ठीक है। जैसे कि भेड़ हो गया, याक हो गया, तो उनकी बॉडी से बालों को निकालना। फिर है स्कोरिंग, तो स्कोरिंग का मतलब होता है कि जो बाल निकाले हैं उनको धोना, उनको उन, उनकी सफाई करना। फिर है शॉर्टिंग, शॉर्टिंग का मतलब होता है कि वो जो बाल होते हैं उनमें से कोई बाल छोटे होते हैं, कोई बड़े होते हैं, कोई मोटे होते हैं, कोई पतले होते हैं, तो अलग-अलग टाइप के बालों को अलग-अलग करना, ठीक है। और फिर है पिकिंग आउट ऑफ बुर्स, और फिर उसके बाद उन बालों से, उन फाइबर से जो है बुर्स को निकालना, ठीक है। जो बुर्स होते हैं वो, वो होते हैं कि उसमें जो कुछ फाइबर होता है, जो बाल हमने निकाले थे, ऐसे फाइबर होते हैं जो गोल गोल बन जाते हैं उनके, ठीक है, तो उनको अलग करना। फिर है कलरिंग, फिर उसको उस फाइबर को कलर करना। फिर है मेकिंग ऑफ यार्न, और कलर करने के बाद जब फाइबर पे कलर हो जाता है, फाइबर्स पे कलर हो जाता है, तो उसका फिर धागा बना देना। फिर उसके बाद है क्वेश्चन नंबर सिक्स, और ये है make sketches of two stages in the life history of the silk moth which are directly related to the production of silk. तो जो सिल्क मॉथ होता है, जो सिल्क मॉथ होता है उसकी लाइफ के आपको दो स्टेजेस के डायग्राम बनाने हैं, है ना, उनके चित्र आपको बनाने हैं जो कि डायरेक्टली रिलेटेड हैं प्रोडक्शन ऑफ सिल्क से, यानी सिल्क बनाने से, ठीक है। तो सिल्क मॉथ के लाइफ के ऐसे दो स्टेजेस के आपको चित्र बनाने हैं जो सिल्क के प्रोडक्शन से डायरेक्टली रिलेटेड हैं। तो इसका आंसर आप इस तरह से दे सकते हैं, ये है, पहला है कोकून और फिर है कोकून विद डेवलपिंग मॉथ। तो ये दोनों डायग्राम्स आप बना सकते हैं। फिर उसके बाद है क्वेश्चन नंबर सेवन, और ये है out of the following which are the two terms related to silk production. ठीक है, तो यहाँ पे कुछ ये टर्म्स हैं, है ना, और इनमें से आपको दो ऐसे टर्म्स को यानी ऐसे वर्ड्स को उठाना है जो सिल्क प्रोडक्शन से रिलेटेड हैं। ठीक है, तो देखो ये कौन-कौन से हैं, एक है सेरिकल्चर, फ्लोरिकल्चर, मोरिकल्चर, और फिर है हैपीकल्चर और है सिल्वीकल्चर। तो इनमें से आपको दो ऐसे वर्ड्स बताने हैं जो सिल्क प्रोडक्शन से रिलेटेड हैं। तो ये है, यहाँ पे आपको हिंट भी दिया हुआ है, दो हिंट है आपके पास। पहला है silk production involves cultivation of mulberry leaves and rearing silk worms. तो जो सिल्क प्रोडक्शन होता है उसके अंदर क्या आता है, उसके अंदर आता है मलबरी लीव्स की खेती करना और सिल्क वॉर्म्स को पालना, ठीक। और दूसरा हिंट है scientific name of mulberry is Morus alba. तो साइंटिफिक नेम क्या होता है मलबरी का? मॉरस एल्बा। तो ये भी आपको बताया गया है। तो इसका आंसर होगा सेरिकल्चर एंड मॉरिकल्चर। ये दोनों, ये दो ऐसे वर्ड्स हैं जो, जो है सिल्क प्रोडक्शन से डायरेक्टली रिलेटेड हैं। फिर उसके बाद है क्वेश्चन नंबर एट और ये है match the words of column one with those given in column two. तो कॉलम वन के वर्ड्स को आपको कॉलम टू के वर्ड्स के साथ आपको मैच करना है। तो देखो ये है, ये है आपके क्वेश्चन में जो कॉलम वन और कॉलम टू दिए हुए हैं और ये होगा इसका आंसर, ठीक है। तो स्कोरिंग को आप मैच कर देंगे क्लीनिंग शेयर्ड स्किन, है ना, कि जो हमने उससे जो स्किन निकाली है, जो भेड़ से हमने स्किन निकाली है और उसके बाल हमने निकाले हैं, उनकी सफाई करना, ठीक है। फिर है मलबरी लीव्स, इसको आप मैच कर देंगे सी से, फूड ऑफ सिल्क वॉर्म। तो मलबरी लीव्स क्या होती हैं? सिल्क वॉर्म के लिए फूड होती है। फिर है थर्ड याक, और इसको आप मैच कर देंगे इससे बी से, है ना, ये है वूल यील्डिंग एनिमल, इससे हमें वूल मिलती है। फिर है कोकून, और कोकून को आप मैच कर देंगे इससे यील्ड्स सिल्क Fiber, इससे, ठीक है। तो ये है, यानी इससे हमें सिल्क Fiber मिलता है कोकून से। तो उसके बाद लास्ट रह जाएगा रीलिंग, और इसे आप ऐसे ही छोड़ देंगे। फिर उसके बाद है क्वेश्चन नंबर नाइन, और ये है given below a crossword puzzle. तो नीचे एक पजल दिया हुआ है बेस्ड ऑन दिस लेसन, जो कि इस लेसन पे बेस्ड है। Use hints to fill in the blanks blank spaces with letters that complete the words. और आपको क्या करना है, हिंट्स को यूज़ करना है ताकि आप जो ब्लैंक स्पेसेस हैं उनको भर सकें, ठीक है। तो देखो, तो ये देखो, ये है हिंट्स, ये हिंट्स हैं, ठीक है। ये वाले, ये सारे हिंट्स हैं आपके पास दिए हुए हैं, और ये है वो पज़ल। तो इसको आपको भरना है, इसको आपको फिल करना है। ये इसका सॉल्यूशन है। इस तरह से आप इसे भर देंगे, ठीक, इस तरह से आप इसको फिल कर देंगे। तो ये है, तो यहाँ से देख के आप इसको फिल कर सकते हैं। और आज के इस लेसन में बस इतना ही। अगर आपने अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम टाइम पर मिलती रहे।